अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ apron बनाने का एक बहुत ही आसान सा तरीका। इस apron को बनाने के लिए जो मेजरमेंट्स मैंने यूज़ की हैं वो एक रेडीमेड apron के लिए हैं जो कि नॉर्मल साइज़ होता है और हर बॉडी के ऊपर फिट आता है। तो चलिए वक्त को ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। Apron की मेजरमेंट्स को मैंने यहाँ पर लिख लिया है। अगर इस तरह से लिख लिया जाए तो हमें कटिंग और stitching करने में काफ़ी आसानी रहती है। यहाँ पर देखिए apron की लेंथ है 32 इंचेस और इसकी चौड़ाई है 24 इंच। जैसे ये नीचे से चौड़ाई है इस तरह से ये ऊपर से भी होगी। ये एक बिल्कुल चौड़ा सा ब्लॉक हमें काटना है जो 24 इंच चौड़ा होगा और लंबाई में ये होगा 32 इंचेस। और ये देखिए फिर ऊपर की तरफ हम आते हैं नेक की तरफ। नेक की जो चौड़ाई है वो है 10 इंच। यहाँ पर कैमरा अच्छे से कैप्चर नहीं कर पाया है, उसके लिए मैं माज़रत चाहती हूँ। 10 इंच चौड़ाई और नीचे से एक 10 इंच का मैंने लंबाई से निशान लगाया है जो शोल्डर की तरफ गया था। और ये जो सेकंड निशान मैं आपको दिखा रही हूँ जो 12 इंच की लंबाई पर है, ये है पॉकेट का निशान। और पॉकेट बनाने के लिए मैंने जो मेजरमेंट्स की हैं वो 8 इंच चौड़ी और 8 इंच ही लंबाई में मैंने पॉकेट रखी है। यहाँ साइड से फिटिंग वाली जो पट्टी होती है उसकी लंबाई है 27 इंच। ये दो पट्टियाँ सत्ताईस सत्ताईस की मुझे चाहिए होंगी और चौड़ाई होगी 2 इंच। और इसी तरह से ये गले के लिए भी पट्टी हमें चाहिए जो 2 इंच चौड़ी और 24 इंच लंबी मुझे चाहिए। जो साइज़ मैं आपसे शेयर कर रही हूँ ये स्मॉल, मीडियम और लार्ज साइज़ सभी में इस्तेमाल होता है। और ये थी वो गले की लाइन जो मैं आपको दिखा रही थी जो आगे वीडियो में मिस हो गई थी। 10 इंच चौड़ाई में रख के फिर 10 इंच लंबाई का निशान लगाना है जो कि हमें शोल्डर्स तक चाहिए। और 12 इंच का मैंने एक ऑप्शनल छोटा सा निशान लगाया है जो मुझे पॉकेट के लिए चाहिए। यहाँ पर फैब्रिक मैंने ले ली है और इसकी मैं लेंथ सबसे पहले निशान लगा लूँगी। और ये 32 इंच मुझे चाहिए थी और ये लेंथ में 32 इंचेस ही है और 24 इंच इसकी चौड़ाई थी, तो इसको मैं डबल करूँगी और डबल करने के बाद इसको 12 नहीं बल्कि मैं 13 इंच का निशान लगाऊंगी क्योंकि एक इंच मुझे एक्स्ट्रा चाहिए जो साइड पे ये फोल्ड होगा। और यहाँ पर देखिए मैंने डबल करके 13 13 का निशान लगा लिया है। ऊपर से लेके नीचे तक मैंने यहाँ पर निशान लगाने के बाद अभी इसके गले का निशान लगाऊंगी मैं। और यहाँ पर जो 10 इंच का फासला था उसे मैंने फ़ोल्ड किया है और फोल्ड के बाद ये 5 इंच का हो गया है। 5 इंच का यहाँ पर निशान लगा लूँगी और थोड़े से फासले पर नीचे एक मैंने निशान लगाया है और इस तरह से लेंथ करूँगी और 10 इंच का फासला लूँगी यहाँ पर। और इसके बाद इसे एक स्क्वायर सा ब्लॉक बना लूँगी जिससे हमें शोल्डर की कटिंग करनी है। और इसके बाद जो मिडल में मैं निशान लगाऊंगी, हमें जो पॉकेट लगानी है उसका, यहाँ पर ये देखिए 12 इंच के फासले पर मैंने निशान लगा लिया है। 12 के बाद पॉकेट की चौड़ाई थी 8 इंच, तो उसका हाफ बनेगा 4 इंच। तो यहाँ पर 4 इंच के हिसाब से मैं निशान लगा लूँगी ताकि मुझे पॉकेट लगाने में आसानी रहे। और यहाँ पर बिल्कुल शोल्डर के पास जो 2 इंच का मैंने निशान लगाया है ये है इसकी पट्टी लगाने के लिए। फिर यहाँ से ऊपर से लेके नीचे तक जो मैंने ये राउंड में निशान लगाया है ये है शोल्डर कटिंग का। इस तरह से हमारा apron हो जाएगा कट। और ये देखिए मैंने अलग से कर लिया है और इसकी मैं कटिंग कर लूँगी।
कटिंग करते वक्त शोल्डर के पास से मैंने तकरीबन हाफ हाफ इंच तक कपड़े को एक्स्ट्रा काटा है, जो कि सिलाई में या इसकी जो पाइपिंग मुझे लगानी है उसमें जाएगा। अभी यहाँ पर जो साइड पर मुझे पट्टियाँ लगानी हैं उनको मैं काट लूँगी और ये 27 इंच लंबाई में थी, लेकिन इनको मैंने तकरीबन 31 या 32 इंच काटा है और चौड़ाई में ये 2 इंच थी तो उसी हिसाब से काटूंगी। और ज़्यादा इसलिए मैंने काटा है क्योंकि ये थोड़ा सा नीचे की तरफ से मुड़ेगा और कुछ जो सिलाई के अंदर जाएगा तो इसकी सिलाई लगाने के बाद लंबाई 27 या 28 इंच तक इनफ होगी, तो इसलिए इसको थोड़ा सा मैंने एक्स्ट्रा काटा है। और ये जो शोल्डर के अंदर से कपड़ा बचा था उसी को मैंने यूज़ करते हुए 8 इंच चौड़ाई और 8 इंच लंबाई के हिसाब से मैंने पॉकेट को रेडी कर लिया है। अभी यहाँ पर फिटिंग वाली और गले की पट्टियाँ मैं रेडी कर लूँगी। गले की पट्टी 24 इंच लंबाई में और 2 इंच चौड़ाई में थी और जो साइड से फिटिंग वाली पट्टियाँ हैं वो हैं 27 इंच लंबाई में और 2 इंच चौड़ाई में। इन पट्टियों को बनाकर मैं इस तरह से सीधा कर लूँगी और सीधा करने के बाद इनको मैं प्रेस लगा लूँगी। अभी यहाँ पर मैं गले की पट्टी अटैच कर लूँगी। एक इंच का फासला शोल्डर से छोड़ के ऊपर की तरफ मैं पट्टी को इस तरह से सिलाई लगा लूँगी और फिर दूसरी तरफ से भी एक इंच का फासला छोड़ के इसको इसके साथ सिलाई लगा लूँगी। लेकिन जैसे मैंने आपको दिखाया है यहाँ पर सिलाइयाँ लगाते वक्त जो पट्टी है उसको बिल्कुल सीधा रखना है ताकि गले की तरफ जाके एक शेप बन जाए। और ये देखिए यहाँ पर पट्टी लगाने के बाद मैं अभी इस पर पाइपिंग अटैच करूँगी। आप कोई सी भी पाइपिंग ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर चेक पैटर्न वाली एक पाइपिंग ली है जो कि किचन की चीज़ों में चेक पैटर्न बहुत ज़्यादा यूज़ होता है और बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने पर्पल कलर में लिया है और इस तरह से मैं पाइपिंग को रखते रखते साथ ही साथ सिलाई लगा लूँगी। और पाइपिंग लगाते वक्त मशीन का फुट मैंने चेंज किया था। मैंने किस तरह से चेंज किया है इसका फुल tutorial मेरे चैनल पर मौजूद है, आप लोग विज़िट कीजिएगा, आपको वहाँ से मिल जाएगा। और यहाँ पर गले की पाइपिंग लगाते साथ साथ ही मैंने शोल्डर की पाइपिंग को भी इसके साथ सिलाई कर लिया है। इसी तरह से सिर्फ गले और शोल्डर पर ही मुझे पाइपिंग लगानी है। आप चाहें तो इसको पूरे के पूरे apron को भी पाइपिंग लगा सकते हैं। शोल्डर और गले को पाइपिंग लगाने के बाद यहाँ पर मैं पॉकेट को भी लगा लूँगी और पॉकेट की भी सिर्फ बाहर वाली साइड पे लगाऊंगी, ऊपर मैं पाइपिंग नहीं लगाऊंगी। इस तरह से रखते जाइए और गोलाई में सिलाई लगाते जाइए और जब ये सिलाई कंप्लीट हो जाएगी तो इसको मैं अंदर की तरफ से कटिंग कर लूँगी ताकि ये अच्छे से अंदर की तरफ मुड़ के इसकी शेप ख़राब ना हो। यहाँ देखिए पॉकेट भी रेडी हो चुकी है और साइड वाली पट्टियाँ भी रेडी हो चुकी हैं। और अभी मैं इसकी अटैच करूँगी साइड वाली पट्टियाँ, क्योंकि ऊपर वाली पट्टी ये देखिए इसके साथ फिक्स हो चुकी है और साइड वाली पट्टियाँ रह गई हैं। तो इसको सिलाई लगाने से पहले मुझे यहाँ पर साइड वाली पट्टी फिक्स करनी है। और इसकी पट्टी हमेशा यहाँ जो शोल्डर कटिंग होती है इसके बिल्कुल नीचे की तरफ से ही लगती है। मैंने यहाँ से नीचे जो घेरा होता है घेरे की साइड से इसकी सिलाई लगाना शुरू की है ऊपर की तरफ और यहाँ पर ला के मैं इसके साथ पट्टी अटैच करूँगी। ये देखिए पट्टी को अटैच करने के लिए मैंने पहले से कपड़े को मोड़ के नीचे की तरफ किया है और पट्टी को अंदर की तरफ मैं मोड़ के इस तरह से सिलाई लगा के इसे फिक्स कर लूँगी और पक्का कर दूँगी यहाँ पर। इसी के साथ साथ सिलाई लगाते हुए ये मैं फ़ोल्ड कर लूँगी और फोल्ड करते हुए नीचे घेरे तक चली जाऊँगी। और इसमें जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि कोई भी फिटिंग की सिलाई नहीं होती है, apron बिल्कुल सीधा सीधा होता है। जब हम पहनते हैं तो इसको पीछे की तरफ से अपनी मर्ज़ी के मुताबिक हम फिट कर सकते हैं इसकी डोरी के साथ। यहाँ पर एक पैर का फासला रखते हुए इस पट्टी को फिर से एक बार मैं पक्का करूँगी और इसी सिलाई को मैं ऊपर की तरफ इसकी पाइपिंग को फोल्ड करते हुए ले जाऊँगी और एक पैर के फासले पर ही इसको सिलाई लगानी है और पाइपिंग को साथ ही साथ मैं फोल्ड किए जा रही हूँ और साथ ही साथ इस तरह से सिलाई लगाऊंगी ताकि ये नीट हो जाए। वीडियो को हमेशा मैं फास्ट फॉरवर्ड पर इसलिए रखती हूँ ताकि आपको कम से कम वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिल सके और ज़्यादा से ज़्यादा सीखने को मिल सके। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे सपोर्ट करने के लिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। अभी यहाँ पर मैं इसकी पॉकेट फिक्स कर लूँगी। पॉकेट पर फिर से एक पैर का फासला रखूँगी और पॉकेट लगाने से पहले मैंने इसको जहाँ पर निशानात लगाए थे वहाँ पर मैंने रख के पिन्स लगा ली हैं ताकि ये पॉकेट अपनी जगह से हिले ना। और इस तरह से साथ साथ पकड़ती जाऊँगी, साथ साथ सीधा करूँगी और साथ ही साथ मैं पॉकेट को यहाँ पर फिक्स करती जाऊँगी और जब स्टार्ट से और एंड से होगा वहाँ से मैं सिलाई को पक्का कर लूँगी। और ये देखिए अभी पिन्स निकाली हैं मैंने, apron बिल्कुल रेडी हो चुका है, लेकिन इसको थोड़ा सा और खूबसूरत बनाने के लिए इस पर मैं बटन लगाऊंगी। कुछ भी आप मैचिंग बटन्स लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसके साथ पर्पल कलर के मैचिंग दो बटन ऊपर की तरफ लगा रही हूँ। आप चाहें तो पॉकेट्स पर भी लगा सकते हैं। और ये देखिए हमारा apron हो चुका है रेडी। आई होप आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी please like, subscribe, share with your friends and family. और मुझे और मेरी फैमिली को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इसी के साथ इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।